Management audit and cost audit. देखो कोर्स में कैसा है, मैनेजमेंट ऑडिट पूरा अलग डेफिनेशन है, फिर कॉस्ट ऑडिट की अलग डेफिनेशन है, फिर इनका डिफरेंस है, ठीक है। <coughs> लेकिन आपको ध्यान हो, हमने क्लासिफिकेशन ऑफ ऑडिट में ये सब कुछ पढ़ लिया है पहले से, ठीक है। बट आपके कोर्स में ये मिसलेनियस में दे रखा है, फिर भी हम पढ़ लेते हैं, ऑल्दो हम ये पढ़ चुके हैं। और अगर किसी को मीनिंग जानना है तो ये जब ये चीज़ें है ना, अगर मैनेजमेंट ऑडिट के बारे में आ जाए तो ये सारा लिख देना, कॉस्ट ऑडिट के बारे में आ जाए तो ये सारा लिख देना, दैट्स इट। अब मैं डिफरेंस पढ़ रहा हूँ, डिफरेंस के टाइम पे मैं इनका मीनिंग भी बता दूंगा, ठीक है। ऑल्दो हम पढ़ चुके हैं क्लासिफिकेशन ऑफ ऑडिट वाले हाँ टॉपिक में ये सब चीज़ें। <laughs> चलो, मैनेजमेंट ऑडिट क्या होता है? मैनेजमेंट ऑडिट होता है कि इन्वेस्टिगेशन किस चीज़ का, objective and action of management, यानी मैनेजमेंट कैसा काम कर रही है, वो मैनेजर, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर कैसा काम कर रहे हैं, सही से काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, ठीक है। मान लो <coughs> मैनेजर को डिसीजन अच्छे लेने चाहिए थे, उन्होंने अच्छी पॉलिसी बनाई होनी चाहिए थी, लेकिन वो ऐसा काम कर रहे हैं कि कंपनी तो घाटे में जा रही है, वो डिसीजन ही सही से नहीं ले पा रहे, काम सही से कर ही नहीं रहे, कंपनी घाटे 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 में जा रही है, ठीक है। तो इसका भी ऑडिट होता है। हाँ दोस्त, मैनेजमेंट कैसा काम कर रही है उसका भी ऑडिट होता है। फाइनेंशियल ऑडिट या फिर स्टैट्यूटरी ऑडिट तो होता ही है, जिसमें balance sheet, P and L वगैरह चेक करते हैं, वो तो ऑडिट है ही। तो एक मैनेजमेंट ऑडिट भी होता है जिसमें मैनेजमेंट कैसा काम कर रहा है वो देखा जाता है, ठीक है। इसमें कॉस्ट ऑडिट होता है, verification of cost accounting records. Costing पढ़ी है ना आपने, हम जूते का एग्जांपल ले रहे हैं, जूते के बिजनेस का एग्जांपल। तो जूते बनाने में जो जो आइटम लगा रहे हैं उसकी एक एक कॉस्ट निकालते हैं, मटेरियल कितना लगा, लेबर कितना लगा, ओवरहेड कितना लगा, फिर उसमें एडमिन एक्सपेंसेस कितने आए, फिर कोई और एक्सपेंसेस कितने आए, वो सब जो कॉस्टिंग जो हम करते हैं, कॉस्टिंग में सारा करने वाला काम कॉस्ट अकाउंटिंग में, सॉरी कॉस्ट ऑडिट में आता है, ठीक है। Second point, it may cover period longer than financial year. <coughs> अब देखो मैनेजमेंट ऑडिट है, मैनेजमेंट कैसा काम कर रही है कैसा नहीं कर रही, ये तो आप एक साल भी चेक कर सकते हो, दो साल की चीज़ भी चेक कर सकते हो, डेढ़ साल का भी चेक कर सकते हो, कोई रेस्ट्रिक्शंस नहीं है। लेकिन कॉस्ट ऑडिट स्टैट्यूटरी ऑडिट की तरह एक साल का ही होता है, एक फाइनेंशियल ईयर का ही होता है। मैनेजमेंट ऑडिट और management can audit, can audit be conducted by any independent person having good knowledge of management. Internal audit हमने पढ़ा था ना, internal audit, internal audit में भी सीए का जरूरी नहीं है होना, यहाँ पे भी सीए का होना जरूरी नहीं है, कोई भी, कोई भी इंडिपेंडेंट पर्सन हो वो ऑडिट कर सकता है। लेकिन कॉस्ट ऑडिट में वो कॉस्ट ऑडिटर होना चाहिए, जैसे सीए होता है, ठीक है, या तो कॉस्ट ऑडिटर हो या फिर सीए हो। सर ये कॉस्ट अकाउंटेंट कौन होता है? सीएमए बोलते थे पहले इसको, अब इसको भी सीए बोलने लगे, इन्होंने अपना नाम रख दिया कॉस्ट अकाउंटेंट। तो अब सीए से पता नहीं चलता है कि ये चार्टर्ड अकाउंटेंट वाला सीए है या फिर कॉस्ट अकाउंटेंट वाला सीए। <coughs> ठीक है, तो कॉस्ट ऑडिट एक सीए भी कर सकता है और कॉस्ट अकाउंटेंट भी कर सकता है, जिसके पास डिग्री हो कहाँ से, आईसीएमएआई से, कॉस्ट एंड मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट से। It is not compulsory, compulsory नहीं है भाई, मैनेजमेंट काम सही कर रहा है नहीं कर रहा, करवाना करवाओ, नहीं कराना मत कराओ। लेकिन ये कुछ केसेस में ना कंपलसरी होता है। कौन सा केसेस में कंपलसरी होता है वो दे रखा है सेक्शन 148 में। कुछ इंडस्ट्रीज हैं जिन इंडस्ट्रीज पे कॉस्ट ऑडिट एप्लीकेबल है, हर किसी पे नहीं है। कि मान लो आप जो मैंने जूते का एग्जांपल लिया, जूते की इंडस्ट्री पे कंपलसरी नहीं है, कुछ लिमिट के बाद हो जाता है, वो अलग बात है। लेकिन कुछ इंडस्ट्री पे जैसे कम्युनिकेशन इंडस्ट्री, आपके पास सिम आते हैं ना एयरटेल वगैरह, इनके ऊपर कॉस्ट ऑडिट होता है। शुगर केन इंडस्ट्री, जो गन्ने से जो शुगर बनती है, ठीक है, और किस पे एप्लीकेबल होता है कंपलसरी? अल्कोहल प्रोडक्ट पे, ठीक है। तो कुछ ऐसे इंडस्ट्री हैं जिन पे कॉस्ट ऑडिट एप्लीकेबल होता है, वो 148 में लिखा हुआ है, आपको याद रखने की जरूरत नहीं है इंडस्ट्री कौन कौन सी है, आप बस याद रखो। देखो लिखा हुआ है प्रोसेसिंग, मैन्युफैक्चरिंग, माइनिंग, वैसे तो ये मोटा मोटा बता दिया, लेकिन इंडस्ट्री भी मेंशन है 148 के अंदर कौन कौन से बिजनेसेस की। Management auditor has to submit the report to management, सीधी सी बात है। जैसे हम internal audit में internal audit रिपोर्ट किसको देते थे, मैनेजमेंट को देते थे ना। अब आप कहोगे सर खुद का ऑडिट खुद के उसको दे रहे हो आप, मैनेजमेंट का ही ऑडिट कर रहे हो और मैनेजमेंट को रिपोर्ट दे रहे हो। हाँ दोस्त, मैनेजमेंट में भी मान लो बहुत हायरार्की होती है, सीईओ होता है, सीओओ, सीओओ होता है, सीएफओ होता है, मैनेजर्स होते हैं, डायरेक्टर्स होते हैं, बहुत सारे लोग होते हैं। तो हो सकता है एक ने गड़बड़ी ना करी हो, दूसरे ने करी हो, तीसरे ने करी हो, बहुत सारे डिपार्टमेंट होते हैं बड़ी कंपनियों में, एक दो मैनेजर से काम नहीं चलता, मैनेजर सैकड़ों होते हैं। <laughs> हाँ, मैनेजर भी सैकड़ों होते हैं, उनके नीचे फिर टीम लीडर आते हैं, फिर उनके नीचे और एम्प्लॉय आते हैं, बहुत नीचे तक काम होता है दोस्त, ठीक है। अब कॉस्ट ऑडिटर अपनी रिपोर्ट देगा सेंट्रल गवर्नमेंट को एंड एक कॉपी देगा वो कंपनी को। स्टैट्यूटरी ऑडिट जो हमने नॉर्मल ऑडिट पढ़ा था ना, उसी ऑडिटर की तरह सेंट्रल गवर्नमेंट को यानी आरओसी को एक रिपोर्ट सबमिट करेगा, रजिस्ट्रार ऑफ कंपनी को। तो यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट वर्ड आया है, मैंने लास्ट क्लास में बोला था ना, सेंट्रल गवर्नमेंट वर्ड आ जाए या फिर आरओसी आ जाए, एक ही बात है, ठीक है। यानी इसको लीगली किसी अथॉरिटी को यानी सेंट्रल गवर्नमेंट को अपनी रिपोर्ट सबमिट करनी होती है और एक कॉपी एक कंपनी को देता है। यहाँ पे मैनेजमेंट को ही कॉपी देता है, क्योंकि ये तो अपने घर की बात है यार, अपने घर में तुम ऑडिट करवा रहे हो किसी चीज़ का, ठीक है।
<coughs> Next point, last point, no time limit fix for fix by any statute for submission of management audit. कोई टाइम लिमिट फिक्स नहीं है, मतलब आपको दस दिन में ही काम करके देना है, नहीं भाई, कोई फिक्स नहीं है। जैसे वहाँ पे क्या था, <coughs> ऑडिट रिपोर्ट <coughs> एजीएम की लास्ट डेट होती है, उसी दिन ऑडिट रिपोर्ट आपको सबमिट करनी होती है, यानी तीस सितंबर को लास्ट डेट होती है एक तरह से। अभी आप इतने मान के चलो तीस सितंबर को ऑडिट रिपोर्ट सबमिट करने की लास्ट डेट होती है, उस वाले ऑडिट में भी और यहाँ पे भी। यहाँ पे आप लिख दो, आपको किसी को जानकारी रखनी है अपने पास, तीस सितंबर, ठीक है। यहाँ पे लॉ में लिखा हुआ भाई, ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, वन फोर्टी एट सेक्शन में लिखा हुआ कि तीस तारीख तक फाइनेंशियल ईयर खत्म होने से छः महीने के अंदर आपको रिपोर्टिंग करनी है। यहाँ पे ऐसा टाइम दे रखा है, यहाँ पे कोई टाइम ही नहीं है, अपना खुद का ऑडिट करवा रहे हैं, वो दस दिन में दे, बीस दिन में दे, वो तो आप दोनों के ऊपर है, ठीक है दोस्त। चलो अगला पॉइंट देखो, इन्वेस्टिगेशन एंड ऑडिट। ऑडिट खत्म होने जा रहा है, इन्वेस्टिगेशन और ऑडिट क्या होता है? ऑडिट तो हम पढ़ते हुए आ रहे हैं, <coughs> आज तक हमने ऑडिट ही पढ़ा है। ऑडिट में हम ओपिनियन देते हैं, पहले पॉइंट याद रखना, ऑडिट में हम ओपिनियन देखते हैं। हमारे पास जो एविडेंस होने चाहिए, सबूत कैसे होने चाहिए, परसुएसिव, ना कि कंक्लूसिव। परसुएसिव एविडेंस, वो एविडेंस हमने पढ़े थे कि जो हो सकता है हंड्रेड परसेंट सही ना हो, मैनेजमेंट ने बनाए हैं, मुझे सब कुछ देखने में ठीक लग रहा है, लेकिन वो तो बनाया तो उसने है ना, हो सकता है वो गलत भी हो, कोई गड़बड़ी हो, उसने फ्रॉड कर रखा हो, मुझे मिल ही ना पाए, ठीक है। तो हम ट्रू एंड फेयर देखते हैं अपनी ओपिनियन बनाने के लिए ऑडिट में। और इन्वेस्टिगेशन क्या होता है दोस्त? इन्वेस्टिगेशन होता है जिसमें कंक्लूसिव एविडेंस चाहिए होता है। जैसे एसीपी प्रद्युमन सुना है ना आपने, <coughs> वो क्या करते हैं, वो इन्वेस्टिगेशन करते हैं। उनके पास जब तक पुख्ता सबूत नहीं होते तब तक वो आ, मुजरिम को अरेस्ट नहीं कर पाते। फिल्मों में सुना है ना आपने कि इसके पास पुख्ता सबूत नहीं है तो आप मुझे अरेस्ट नहीं कर सकते, जब पुलिस घर पे आ जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे जो सबूत होते हैं ना, यहाँ पे आ, पता नहीं इसमें है कि नहीं है, कंक्लूसिव एविडेंस होने चाहिए। लिख लो, एक पॉइंट लिख लो, आपका एक एक्स्ट्रा पॉइंट हो जाएगा। यहाँ पे रिक्वायरमेंट होती है एविडेंस कौन से होने चाहिए, परसुएसिव। आप भूल गए होगे परसुएसिव, तो एक बार पीछे पलट के देख लेना, परसुएसिव एविडेंस। यहाँ पे क्या चाहिए होता है, यहाँ लिख देता हूँ मैं, कंक्लूसिव एविडेंस। ये हमने कॉन्सेप्ट समझ लिया मोटा मोटा, ठीक है। अब पढ़ लेते हैं। Investigation is done for some specific purpose according to the necessity of the situation. ये किसी इन्वेस्टिगेशन स्पेसिफिक पर्पस के लिए होती है। जैसे मान लो कंपनी में चोरी हो गई, हमें पता नहीं चल रहा कि ये यार दो लाख का अमाउंट गया कहाँ, तो हमने क्या करा, मैनेजमेंट ने ऑडिटर बुला लिया कि तू देख बैंक से ना ये ट्रांजेक्शन दो लाख की हुई, सॉरी कैश गायब है, ये कैश कहाँ गायब हो सकता है, दिमाग लगा अपना, ठीक है। तो वो इन्वेस्टिगेट करेगा कि हाँ भाई कैश तो इस बंदे के पास रहता है, इस ये बंदा इसको पेमेंट करता है, फिर ये इसको पेमेंट करता है, तो वो ढूंढ ढांड के बताएगा कि हाँ चोरी इसने की है एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट के लिए, ठीक है। नॉर्मल ऑडिट का ऑडिट किसके लिए की जाती है? बैलेंस शीट पे, पी एंड एल पे ओपिनियन देने के लिए, ठीक है। दूसरा, व्हाट इज इट, investigation होता क्या है? ये एक इन्वेस्टिगेशन, थोरो इन्वेस्टिगेशन होती है, थोरो यानी अच्छी तरीके से इन्वेस्टिगेशन होती है, एक एक चीज़ की जांच होती है बुक्स ऑफ अकाउंट की, जिस भी चीज़ का कर रहे हो उसकी अच्छी तरीके से डिटेल्ड जांच होती है। यहाँ पे आप डिटेल्ड भी ले सकते हो वर्ड, जैसे कई बच्चों को होता है ना वर्ड याद करने में दिक्कत आती है, तो ये ईजी वर्ड हो जाएगा डिटेल्ड। यहाँ पे audit is carried on behalf of proprietor business concern every year, मतलब ऑडिट होता है किसी भी बिजनेस का हर साल। इतना सा पॉइंट है, बल्कि पॉइंट यहाँ पे आना नहीं चाहिए, कह रहा हूँ ना आपके बुक में उतने अच्छे से नहीं दे रखा, बट जो दे रखा वो पढ़ लो यार। ऑडिट होता है किसी प्रोपराइटर के बेस पे या फिर किसी कंपनी का हर साल, स्पेसिफिक पर्पस के लिए ये होता है, और ये होता है एक ओवरऑल पूरे फाइनेंशियल स्टेटमेंट का, ठीक है, इतना ध्यान रखो। नेक्स्ट पॉइंट, किसके बिहाफ पे ऑडिट होता है, सॉरी इन्वेस्टिगेशन किसके बिहाफ पे होता है? जो भी इन्वेस्टिगेशन करवाए, कोई भी पार्टी करवाए, वो चाहे मैनेजमेंट हो या कोई एम्प्लॉय करवाए या फिर कोर्ट करवा दे, कोर्ट बोल दे कि इन्वेस्टिगेशन करो, ठीक है, कोर्ट, कोर्ट लिख लो यहाँ पे, कोर्ट ने ऑर्डर दे दिया इन्वेस्टिगेशन करने का। और ये क्या होता है, ये तो भाई कंपनी के, कंपनी एक्ट में आता है तो कंपनी के लिए होता है, यानी शेयर होल्डर के लिए होता है ये। यहाँ पे लिख लो शेयर होल्डर्स या फिर स्टेक होल्डर। ड्यूरेशन इन्वेस्टिगेशन, देखो मैनेजमेंट ऑडिट की तरह, जैसे मैनेजमेंट ऑडिट भी मैनेजमेंट अपने ही घर में करवा रहा है, अपनी ऑडिट करवा रहा है, इन्वेस्टिगेशन भी अपने ही घर में जांच करवा रहा है किसी चीज़ की, ठीक है। तो इसमें भी टाइम लिमिट कुछ नहीं होती। अगेन ऑडिट में टाइम लिमिट होती है, वो पूरे साल की बनती है।
ठीक है। क्वालिफिकेशन, यहाँ पे कोई क्वालिफिकेशन की जरूरत नहीं है। कोई सीनियर बंदा है, कोई सीनियर बंदा है, मैनेजर है या फिर कोई सीनियर डायरेक्टर है, वो खुद ही चेक कर लेगा, हाँ भाई किसी गलती है, वो खुद ही पकड़ लेगा क्योंकि उसके पास एक्सपीरियंस है। यहाँ पे ऑडिटर होना चाहिए, चार्टर्ड अकाउंटेंट होना चाहिए, और वो भी कौन सा, प्रैक्टिसिंग, प्रैक्टिसिंग जिसके पास सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस हो by institute of chartered accountant of India, ICAI, ठीक है। Reporting, investigation report is prepared according to the necessity of the situation. जिस सिचुएशन पे है या जिस चीज़ का ऑडिट करा रहे हो आप, किसी बंदे का ऑडिट करवा रहे हो, सॉरी इन्वेस्टिगेशन करवा रहे हो, इस बंदे ने फ्रॉड किया है कि नहीं किया, सेल का इन्वेस्टिगेशन इन्वेस्टिगेशन करा रहे हो, पूरी की पूरी कंपनी का इन्वेस्टिगेशन करा रहे हो, ठीक है, तो जो करवा रहा है <coughs> उसी को रिपोर्ट जाएगी, ठीक है, जो भी सिचुएशन है उसी के अकॉर्डिंग जाएगी और उसी बंदे को जाएगी जिसने वो ऑडिट करवाया। यहाँ पे क्या है, अकॉर्डिंग टू द एक्ट. अब सर यहाँ पे एक्ट लिखा है, यहाँ पे कंपनी एक्ट नहीं लिखा, एक्ट के अकॉर्डिंग ऑडिट होता है ये वाला ऑडिट। एक्ट कौन सा हो सकता है, कंपनी एक्ट भी हो सकता है, एज पर बैंकिंग एक्ट भी हो सकता है, as per income tax act भी हो सकता है। हमने पढ़ा था ना टैक्स ऑडिट होता है एक, क्लासिफिकेशन ऑफ ऑडिट में ध्यान देना, वापस पेज पर लड़के देखना आप, उसमें पढ़ा था हमने टैक्स ऑडिट भी होता है एक, ठीक है। तो ये बेसिक बेसिक सारी चीज़ें हमने पढ़ ली हैं। आज आपका <coughs> I am sorry audit खत्म हो गया है, ऑडिट का पार्ट, ठीक है। लेकिन अभी आप ऑडिट यानी बेसिक्स ऑफ ऑडिट या फिर ऑडिट से रिलेटेड मोटी मोटी सारी चीज़ें खत्म हो गई हैं। अब सर आप जब अपना इंडेक्स देखोगे, ठीक है, वहां पे आप कहोगे सर ये तो खत्म ही नहीं हुआ है। मैं दिखा देता हूँ आपको इंडेक्स। देखो इंडेक्स के अकॉर्डिंग ना हमारा सिर्फ एक तरह से ये हुआ है और सिर्फ ये हुआ है, ठीक है। अब ये भी ऑडिट में आता है, लेकिन ये ऑडिट एक तरह से ऑडिट के अलग माना जाएगा। आप ऑडिट मान के चलो, एज पर जो हमारी बुक है ना, जो हमने आपको बुक लगवाई है, उसमें ऑडिट खत्म हो चुका है, ठीक है। ये टॉपिक अलग से आते हैं, एडिशनल टॉपिक्स हैं, चिंता मत करो, ये सारे टॉपिक आएंगे, ये टॉपिक उतने बड़े नहीं हैं। अब आपने क्या करा है, अब आपने ऑडिट पूरा पढ़ लिया है। <coughs> कोशिश करना एक बार गो थ्रू कर लो सारा ऑडिट का चैप्टर, मतलब ऑडिट का कंटेंट जो भी हमने अभी तक पढ़ा है। यहाँ पे हमारा ऑडिट खत्म हो जाता है। अब जो हम पढ़ेंगे वो ऑडिट से रिलेटेड चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे। ऑडिट का जितना कंटेंट था वो हम पढ़ चुके हैं। अब ऑडिट से रिलेटेड चीज़ें जो आएंगी, जैसे ऑडिटर का रोल क्या होता है कॉर्पोरेट ऑडिट में, गवर्नेंस में, पढ़ा हम कॉर्पोरेट गवर्नेंस रहे हैं, उसमें ये पढ़ेंगे कि ऑडिटर का रोल क्या है, ऑडिटर क्या करेगा कॉर्पोरेट गवर्नेंस में, ठीक है। Peer review, peer review of audit, peer review क्या होता है, ऑडिटर का दूसरे ऑडिटर का ऑडिट करेगा, यानी एक सीए दूसरे सीए का ऑडिट करता है। पढ़ेंगे जब आएगा। तो मेरा पॉइंट ये है कि आपका आज ख़त्म हो चुका है, ठीक है। आपको क्या करना दोस्त, एक बार पढ़ के आना है। आज की और कल की क्लास जो थी ना, वो क्लास थोड़ी टेक्निकल ज़्यादा थी, थ्योरेटिकल कम थी। मतलब थ्योरेटिकल है बट टेक्निकल पॉइंट है, तो वो और आपकी बुक में दे भी नहीं रखे हैं, कईयों की बुक में नहीं दे रखे हैं, जो उस बुक को फॉलो कर रहे होंगे उनकी बुक में पॉइंट नहीं होंगे, ठीक है। तो कृपया करके ये दो क्लासों का ज़रूर पढ़ के आना आप। और कोई भी डाउट है या फिर कोई टॉपिक है जो शायद हमसे छूट गया है और आपको पता है वो चीज़ <coughs> कि पेपर में आती है या फिर आपके कोर्स का पार्ट है, तो वो प्लीज़ आप मुझे बता सकते हो जब भी वो व्हाट्सएप नंबर स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि अभी ना कुछ एप्लीकेशन चेंज हो रही है हमारी, एक एप्लीकेशन में दूसरी एप्लीकेशन से शिफ्ट कर रहे हैं, ठीक है। एप्लीकेशन चेंज हो रही है तो हो सकता है आपको भी दिक्कतें आ रही हों, तो टेंशन मत लेना। जब भी आप क्वेरी पूछोगे, चाहे पहली क्लास का भी क्वेरी पूछोगे, वो आपको आंसर कर दिया जाएगा जब तक एप्लीकेशन स्टार्ट नहीं हो जाती और व्हाट्सएप नंबर आप सबको नहीं मिल जाता। आप टेंशन मत लेना। हो सकता है कि अभी बहुत लोगों के मन में डाउट्स हों छोटे छोटे, बट उनके पास नंबर नहीं है, एक्सेस नहीं है, तो वो नहीं पूछ पा रहे हों। टेंशन मत लेना। ऑडिट का कोई भी पार्ट आप पूछोगे, चाहे आगे आने वाली क्लासेस में भी, तो मैं उसी टाइम बता दूंगा चैट में, नहीं तो जो नेक्स्ट क्लास के स्टार्टिंग में इंट्रोडक्शन होता है <coughs> उस टाइम वो डाउट क्लियर कर दूंगा, ठीक है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही है, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, एक तरह से नेक्स्ट चैप्टर के साथ, ठीक है। Okay guys, bye, thank you.